दिखाते हैं आपको रॉयल एनफील्ड का। तो पहली जो हमारे पास रॉयल एनफील्ड होने वाली है बी एस सिक्स की होने वाली है, क्लासिक थ्री फिफ्टी, बीस हजार किलोमीटर चली हुई है, gun metal grey, first owner, asking price होने वाला है एक लाख पैंसठ हजार रुपए। ऑन टेबल छोटी मोटी नेगोशिएशन हो जाएगी और ये भी गाड़ी आपको फाइनेंस में मिल जाएगी एक पैंसठ।
फाइनेंस में मिल जाएगी एक पैंसठ में भैया,
और एक गाड़ी ये है दो हज़ार इक्कीस की स्टील ब्लैक टॉप मॉडल वाली Classic three fifty B S six with kick and self, first owner है, सत्रह हजार किलोमीटर चली हुई है with service record, asking price होने वाला है एक लाख पचहत्तर हजार रुपए। ऑन टेबल छोटी मोटी नेगोशिएशन इस पे भी हो जाएगी।
इस पे भी हो जाएगी। तो जरा बता सकते हैं फ्रेंड, छोटी मोटी नेगोशिएशन सभी गाड़ी में हो जाएगी। आपको आना है, दिए हुए कॉन्टेक्ट डिटेल में भैया से बात करना है और भैया के एड्रेस में पहुंचना है। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
नेक्स्ट ये बी एस फोर की क्लासिक थ्री फिफ्टी होने वाली है, पच्चीस हजार किलोमीटर चली हुई है with service record, first owner है ये। इसका हमारा आस्किंग प्राइस होने वाला है एक लाख पैंतालीस हजार रुपए, एक लाख पैंतालीस हजार रुपए।
मात्र एक लाख पैंतालीस हजार भैया। तो जैसा कि फ्रेंड आप देख सकते हैं, मैं आपको पूरी रॉयल एनफील्ड की रेंज दिखा रहा हूँ। आप जैसे कमेंट करते हैं रॉयल एनफील्ड दिखाओ भाई, रॉयल एनफील्ड दिखाओ, तो आज मैं आया हूँ क्रिस्टल ऑटो भैया के पास में सभी रॉयल एनफील्ड और स्पोर्ट्स बाइक में are one five, K T M सभी वैरायटी आपको दिखा रहे हैं। तो वीडियो देखते देखते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जो भी फ्रेंड इंटरेस्टेड हो गाड़ी को लेने के लिए तो उसको शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
नेक्स्ट एक और Classic three fifty B S four chestnut colour, बहुत ही ज्यादा डिमांड में ये कलर रहता है। फर्स्ट ओनर है ये, अट्ठाईस हजार किलोमीटर ये चली हुई है। आस्किंग प्राइस इसका होने वाला है एक लाख चालीस हजार रुपए। दो हजार अट्ठारह की है ये,
दो हज़ार अठारह मॉडल, एक लाख चालीस हजार,
हाँ चालीस हजार। एक और सेम कलर की हमारे पास गाड़ी है, वो दो हजार उन्नीस की है, वो बहुत कम चली हुई है, सिर्फ पंद्रह हजार किलोमीटर चली हुई है।
दो हज़ार उन्नीस की भैया,
उसका आस्किंग प्राइस होने वाला है एक लाख अड़तालीस हजार रुपए, same colour same colour.
एक lakh same colour,
अब आते हैं, ये जो गाड़ी है भाई ये फाइनेंस नहीं होने वाली है क्योंकि ये थर्ड ओनर है।
third owner गाड़ी है,
गाड़ी बहुत ही अच्छी है, तीस हजार सात सौ किलोमीटर चली हुई है और इसका बहुत ही छोटा सा प्राइस होने वाला है एक लाख रुपए, मात्र एक लाख रुपए।
मात्र एक लाख रुपए भैया।
गाड़ी बहुत ही अच्छी है, छोटी मोटी नेगोशिएशन इस पे भी हो जाएगी but on table.
अच्छी है कंडीशन, On table. तो उसके लिए आपको भैया के पास आना होगा या दिए गए कॉन्टेक्ट नंबर में आपको बात करना होगा फ्रेंड।
तो ये रही हमारी सबसे ज्यादा डिमांडेड बाइक, अभी पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा हॉट लिस्ट डिमांड में यही बाइक चल रही है, क्लासिक सॉरी स्टैंडर्ड थ्री fifty है ये, फर्स्ट ओनर है ये, ग्यारह हजार किलोमीटर चली हुई है, B S four demanded with A B S and disc brake. इसका हमारा जो प्राइस होने वाला है वो आपको जानने के लिए हमें कॉल करना होगा क्योंकि इसका प्राइस ऑन रिक्वेस्ट है।
रिक्वेस्ट है तो जान सकते हैं फ्रेंड, ऑन रिक्वेस्ट इसका प्राइस है, जिसके लिए जरूर आप कॉल कीजिए और इस गाड़ी की प्राइस जानिए। मॉडल आप देख सकते हैं घुमा के,
तो आते हैं एक और R one five version three S की ओर, दो हज़ार बाईस लास्ट की है ये, तेरह हजार किलोमीटर चली हुई है विद सर्विस रिकॉर्ड। बहुत ही कंफर्टेबल बाइक है, आप देख लो। ये आर वन फाइव जो एस आती है इसकी सीट पूरी ज्वाइंट आती है और इसमें कोई भी फर्क नहीं है, बाकी पूरी गाड़ी वर्जन थ्री के ही तरह है।
फ्री की है।
इसका हमारा आस्किंग प्राइस होने वाला है डेढ़ लाख रुपए। छोटी मोटी नेगोशिएशन ऑन टेबल इस पे भी हो जाएगी। पचास हजार रुपए डाउन पेमेंट दोगे तो ये गाड़ी आप अपने घर लेकर जा सकते हो।
इतनी सस्ती गाड़ी फ्रेंड आपको शोरूम में भी नहीं मिलेगी और इतनी कम किलोमीटर चली हुई गाड़ी। इस चीज को आप ध्यान देते हुए भैया से जरूर बात कीजिए, कॉन्टेक्ट में डील कीजिए।
चलिए।